दोस्तों वैसे तो ये हर कोई चाहता है कि उसको खजाने का नक्शा मिल जाए या फिर पूरा खजाना ही मिल जाए, तो इस वीडियो में मैं आपको किसी खजाने के बारे में तो नहीं बताऊंगा, लेकिन उसको ढूंढने वाले कुछ एक्सपर्ट से ज़रूर मिलवा सकता हूं। और अगर आपने अभी तक नो वर्ल्ड बॉस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हिट the subscribe button, क्योंकि नो वर्ल्ड बॉस का treasure तो आप लोग ही हैं।
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
तो दोस्तों बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मैं हूं कार्तिक और आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे best treasure hunting movies के बारे में।
Preview.
Adventures of the Tintin, एक जीनियस लड़का जो भूखा है नए मिस्ट्रीज और एडवेंचर्स का। ये स्टोरी है टिंटिन नेम के उस यंग रिपोर्टर की जो अपने डॉग के साथ एडवेंचर्स पर जाता है। ये एक एनिमेटेड मूवी है जिसके पहले टीवी पर एक शो भी आता था जिसकी स्टोरी नाइनटीन नाइंटी टू में publish adventures of the Tintin की कॉमिक्स से ली गई थी। The Goonies. तो दोस्तों इंजीनियर बनने के सपने का तो पता नहीं, लेकिन बचपन में लगभग हर बच्चा एक खजाना ढूंढने का सपना जरूर देखता है और इस मूवी में उस फीलिंग को काफी अच्छी तरीके से दिखाया गया है। मूवी की स्टोरी की अगर हम लोग बात करें तो कुछ बच्चों के ग्रुप को एक एंशिएंट पायरेट का treasure मिलता है और वो निकल पड़ते हैं एक फन और फैमिली एडवेंचर पर। treasure hunt की बात करी जाए और वहाँ पे indiana jones का नाम ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता। नाइनटीन एटी वन की एक्शन और एडवेंचर से भरी हुई मूवी अपने टाइम की one of the best treasure hunting movies में से एक थी। मूवी में हैरिसन फोर्ड ने indiana jones का रोल प्ले किया है जो कि आर्कियोलॉजी प्रोफेसर हैं। और अगर बात करें मूवी की स्टोरी की तो मूवी की स्टोरी को फैंस ने बहुत ज़्यादा पसंद किया और फिर मूवी के आगे थ्री पार्ट्स और भी बने एंड गेस what, two thousand twenty two में मूवी का फिफ्थ पार्ट भी आ रहा है। थ्री किंग्स, इस मूवी में treasure हंटिंग को थोड़ा सा मॉडर्न टच दिया गया है जो कि स्टोरी को काफ़ी ज़्यादा यूनिक और इंटरेस्टिंग भी बना देता है। मूवी की स्टोरी की बात करें तो अगर यहाँ पर सोल्जर्स का एक छोटा सा ग्रुप होता है जो वॉर के एंड में गोल्ड की चोरी का प्लान बनाते हैं। ब्लैक सी। तो दोस्तों जब भी हम treasure हंटिंग के बारे में सोचते हैं तो हमारा मन जो है वो समुद्र में छुपे हुए गोल्ड के बारे में सोचने लग जाता है। इस मूवी में हमको ऐसा ही कुछ कॉन्सेप्ट देखने के लिए मिलेगा। मूवी में एक नेवी ऑफिसर है जो अपनी जॉब से हाथ धोने के बाद एक टीम बनाता है और फिर जाता है ब्लैक सी में गोल्ड से भरी हुई एक बोट की तलाश में। Pirates of the Caribbean two thousand three की इस मूवी के आज भी दुनिया भर में बहुत सारे फैंस हैं और इसका रीज़न है मूवी की बिल्कुल unique story and of course Johnny Depp की एक्टिंग। मूवी के फाइव पार्ट्स बन चुके हैं एंड मूवी का सिक्स्थ पार्ट भी बहुत जल्दी आने वाला है। बट जॉनी डेप एंड उनकी वाइफ एम्बर हर्ड के बीच में कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स की वजह से हमको pirates of the Caribbean six में ये पॉसिबल है कि जॉनी डेप देखने के लिए नहीं मिलेंगे, जिस पर मैंने एक डिफरेंट वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। national treasure, ये मूवी टू थाउजेंड फोर में आई थी जिसमें उस टाइम के काफ़ी फेमस एक्टर निकोलस केज ने बेंजामिन फ्रैंकलिन का रोल प्ले किया था, जिसको एक treasure की तलाश थी जो खो गया था काफ़ी टाइम पहले एक रेवोल्यूशनरी वॉर में। दी ममी, treasure हंटिंग के साथ साथ दोस्तों जान से भूखे चलते फिरते जिंदा मुर्दे देखने के लिए मिल जाए तो मजा ही आ जाएगा। जिन लोगों ने दी ममी देखी होगी उनको पता होगा मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों कुछ movies अच्छी होती हैं, कुछ movies बहुत अच्छी होती हैं और कुछ movies की स्टोरी ऐसी होती है कि मतलब उनका एक सेकंड भी मिस करना आप नहीं चाहेंगे। और नाइनटीन नाइंटी नाइन की दी ममी उन movies में से ही एक है। और फिर मूवी के दो पार्ट्स और भी बने जो two thousand one and two thousand eight में आए थे एंड नो डाउट दोनों ही पार्ट बहुत ही अच्छे थे। और फिर टू थाउजेंड सेवनटीन में मूवी को रिबूट कर दिया गया था जो बिल्कुल ही डिफरेंट स्टोरी के साथ आई थी। एंड इस मूवी में हॉलीवुड के फेमस एक्टर टॉम क्रूज को लिया गया था। एंड टॉम क्रूज मेरे one of the favourite actor में से एक हैं, बट मैं फिर भी यही बात बोलूंगा कि पुरानी वाली दी मम्मी ज़्यादा अच्छी थी। लाइक आप दुनिया का best एक्टर ही क्यों ना ले लें, लेकिन आप उस मूवी का रीमेक नहीं बना सकते।
Chinese zodiac twelve. जब मैंने फर्स्ट टाइम इस मूवी का नेम सुना था मुझे लगा था मूवी के ट्वेल्व पार्ट्स हैं और मैं बहुत खुश हुआ था क्योंकि जैकी चैन मेरा फेवरेट एक्टर है। बट ऐसा नहीं है, यहाँ पे ट्वेल्व का मतलब है ट्वेल्व एंशिएंट एनिमल्स। लेकिन मजे की बात यहाँ पर यह है कि इस मूवी के एक्टर, डायरेक्टर एंड राइटर तीनों ही world famous actor Jackie Chan है and because of Jackie Chan ये movie action, adventure and comedy से भरी हुई है। तो दोस्तों आज के इस treasure hunt को हम यहीं पर रोकते हैं और आपको कौन सी मूवी सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी हमारे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर डिस्कस करना। Thanks for watching. मैं फिर लौटूंगा एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।